दोस्तों, सन 1990 में महेश भट्ट निर्देशित आशिकी रिलीज होने के बाद बॉलीवुड में म्यूजिकल हिट फिल्मों का जमाना शुरू हुआ। पूरे नब्बे दशक के अंत तक ये दौर बरकरार रहा। वही ट्रेडिशन से प्रेरित होके जाने माने निर्माता निर्देशक के सी बोकाडिया, जो एक्शन फिल्म बनाने के लिए बॉलीवुड में माहिर है, जो हमें तेरी मेहरबानियां, मैं तेरा दुश्मन, जवाब हम देंगे, गंगा तेरे देश में और आज का अर्जुन जैसे एक्शन फिल्म गिफ्ट किए थे, वो एक म्यूजिकल रोमांटिक फिल्म निर्माण के काम में हाथ लगाए थे। उस फिल्म का नाम था जाने तमन्ना। यहां एक बात का जिक्र करना जरूरी है कि एक्शन फिल्म के निर्माता होने के बावजूद भी केसी बोकाडिया साहब 1985 में मिथुन चक्रवर्ती और पद्मिनी कोल्हापुरी को कष्ट करके pyar jhukta nahin एक मूवी बनाए थे। वो मूवी उस साल का एक super duper musical hit romantic drama film साबित हुई थी, जो गोल्डन जुबली किया था। एक एक्शन फिल्म के निर्माता होने के बावजूद भी केसी बोकाडिया साहब ने अपने हर फिल्मों पे म्यूजिक और मेलोडी को बहुत अहमियत दिए थे। 1994 में JANE TAMANNA movie का काम शुरू हुआ। इस फिल्म के मुख्य कलाकार थे धर्मेंद्र, रोहित कुमार, अंजलि, उपासना सिंह, जॉनी लीवर और रंजीत। और इस फिल्म के निर्देशना या डायरेक्शन के जिम्मेदारी लिए थे कुंवर बी सिंह। इस फिल्म के शूटिंग के साथ साथ इस फिल्म के एडिटिंग का काम भी चल रहा था। उस समय एक बहुत बड़ा हादसा हो गया। स्टूडियो में आग लग जाने के कारण JANE TAMANNA movie के नेगेटिव और रश प्रिंट के एक बहुत बड़ा हिस्सा आग में जल के खाक हो गई। ये घटना तब हुई जब इस फिल्म के काम, इस फिल्म के शूटिंग लगभग 85% कंप्लीट हो गया था। आज इस फिल्म को रिलीज होने का या पुनः निर्मित होने का कोई संभावना नहीं है, क्योंकि इस फिल्म के 85% शूटिंग कंप्लीट हो गया था और उसके बाद इस फिल्म का नेगेटिव डिस्ट्रॉय हुआ था। इसलिए इस फिल्म के प्रोड्यूसर केसी बोकाडिया को एक बहुत बड़ा फिनेंशियल लॉस या आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ा। ये नुकसान को भरपाई करने के लिए बोकाडिया साहब एक अजीब और गरीब तरीका अपनाए।
संगीतकार आदेश श्रीवास्तव के कॉम्पोजिशन में इस फिल्म के सात गाने रिकॉर्डिंग किया गया था और लगभग सभी गाना बहुत ही मेलोडियस था। बोकाडिया साहब ये सारे गाने को इकट्ठा करके एक music album निकाल दिए और इस एल्बम का टाइटल दे दिए जाने तमन्ना। इसके साथ बोकाडिया साहब एक काम किए, इस एल्बम का जो कवर फोटो था उसमें उस समय सैफ अली खान जिनका मार्केट काफी हाई था और KarishmaKapoor, इन दोनों का इमेज उसमें लगा दिए। एल्बम मार्केट में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला। लोग यही सोच लिए कि सैफ अली खान और KarishmaKapoor की कोई नए मूवी आने वाली है, जहां पे असली सच्चाई तो ये थी कि इस फिल्म में सैफ अली खान और करीना कपूर कोई ही अभिनय करने के लिए साइन नहीं किए थे। ऐसे ही करके केसी बोकाडिया साहब अपने फिल्म के निर्माण में जो बहुत बड़ा नुकसान उनका हुआ था वो कुछ हद तक भरपाई करने में कामयाब हुए। अगर ये मूवी उन दिनों रिलीज करती तो एक बहुत समय काल के बाद धर्मेंद्र का भी इस फिल्म में कमबैक होता। इस फिल्म के सारे म्यूजिक, सारे ट्रैक्स बहुत ही उम्दा है। उदित नारायण और रंजना योगलेकर के डुएट piya piya o piya और अभिजीत भट्टाचार्य और विजयता श्रीवास्तव जूटी के डुएट निगाहें मिलाकर निगाहें झुकाना, अगर ये मोहब्बत नहीं है तो क्या है, किताबों में चाहत भरे खत छुपाना, अगर ये मोहब्बत नहीं है तो क्या है, एंड अबव ऑल लता मंगेशकर और उदित नारायण जी का युगलबंदी में गाया हुआ एक दिल की एक दिल से मुलाकात हो गई, कुछ भी ना हम बोले कुछ भी ना तुम बोले और बात हो गई। ये सारे गाने आज भी नॉस्टैल्जिक कर देता है। रंजना योगलेकर या विजयता श्रीवास्तव जैसे बढ़िया कलाकारों का करियर और आगे बढ़ता अगर ये फिल्म उस समय रिलीज होती तो।